नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर हम करने वाले हैं राजस्थान बोर्ड का क्लास एट्थ का साइंस का पेपर। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, हम करने वाले हैं 2023 के लिए। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके यहाँ पर इस तरीके का पेपर आने वाला है। यहाँ पर हम सारे क्वेश्चन देखेंगे और इसके सॉल्यूशन भी करेंगे ताकि यहाँ पर जो एग्ज़ाम हो उसके लिए आपके लिए ये हेल्पफुल रहे। इंग्लिश और हिंदी में यहाँ पर ये पेपर दिया हुआ है, जैसा कि यहाँ पर आप इसको देख ही रहे होंगे। तो सारे क्वेश्चन हम यहाँ पर करेंगे। इसमें यहाँ पर आपको ध्यान रहे कि आपको दो घंटे और तीस मिनट का टाइम टाइम दिया जाता है और ये पेपर आपके जो है वो एटी मार्क्स का होगा। तो ये चीज़ वैसे तो आपको पता ही होगी। तो यहाँ पर हम इसके आंसर्स देख लेते हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, नायलॉन का उपयोग होता है, नायलॉन इज़ यूज्ड इन। तो ये यहाँ पर इसमें आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाले में, यहाँ पर ऑप्शन द यानी कि D, all of the above, उपरोक्त सभी, क्योंकि इसका इस्तेमाल जो है, उपयोग जो है वो कपड़ों कपड़ों के निर्माण में भी, रस्सी तंबू बनाने में और दांत साफ करने के ब्रश में भी किया जाता है। तो ये यहाँ पर आंसर हो जाएगा all of the above. Second question, वाहन के लिए कौन सा ईंधन कम प्रदूषक है? Less polluting fuel vehicles for vehicles is. तो यहाँ पर कौन सा जो है वो यहाँ पर ऐसा पॉल्यू फ्यूल है जो कम पॉल्यूट करता है हमारे एनवायरनमेंट को। तो इसमें यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, जिसको हम सीएनजी भी बोलते हैं। नेक्स्ट है question number three. Question number three में है, सोने चांदी को पिघलाने हेतु सोनार ज्वाला के जिस क्षेत्र का उपयोग करते हैं वह है, यानी कि which part of the flame do not do goldsmiths use to melt gold and silver. तो इसमें यहाँ पर हमारे पास थर्ड में जो आंसर है ये है ऑप्शन अ, ज्वाला का बाह्य क्षेत्र यानी कि outer zone of flame. Next आता है क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ, जिसमें यहाँ पर हमें जो है वो ट्रू और फॉल्स जो है वो बताने हैं। जैसे कि फोर्थ है, निषेचित अंडा युग्मनज कहलाता है, fertilised egg is called zygote. तो इसमें हमारे पास आंसर हो जाएगा ट्रू, यानी कि ये जो है वो हमारा सही है, सत्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, किशोरावस्था में लंबाई में वृद्धि होती है, हाइट इंक्रीजेज ड्यूरिंग एडोलेसेंस। तो इसमें यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ट्रू, क्योंकि यहाँ पर ये भी सही है। नेक्स्ट है सिक्स, यदि आप घर के बाहर हैं तथा भूकंप आ गया तो आप घर के अंदर जाओगे। If you if you are out of the house and an earthquake strikes you will enter the house. तो ये हो जाएगा हमारे पास फॉल्स। अगर यहाँ पर अगर आप घर के बाहर हैं और भूकंप आता है तो आपको घर के बाहर ही रहना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, यदि आपके घर या आसपास आग लग जाए तो आग पर नियंत्रण करने के लिए आप क्या करेंगे? If fire breaks out around your home then what would you do to control fire right. तो यहाँ पर टू मार्क्स का क्वेश्चन है, उसके बेसिस पे आपको इसका आंसर देना है। तो यहाँ पर मैं आप इसके जो आंसर है वो आपको बोल के दिखा देता हूँ। अगर यहाँ पर जो है वो आप चाहें तो इसको नोट कर सकते हैं, नोटबुक या फिर किसी भी और डायरी या कुछ जो भी आपको सही लगे उसमें। न तो इसका आंसर हो जाएगा, सबसे पहले हम जल्द से जल्द फायर ब्रिगेड के आपातकालीन नंबर पर संपर्क करेंगे। फायर ब्रिगेड के आने तक अगर हम किसी व्यक्ति के कपड़ों में आग देखते हैं तो हम उसे कंबल में लपेटकर आग बुझाने की कोशिश कर सकते हैं। हम उन जगहों पर भी आग बुझाने के लिए पानी का उपयोग कर सकते हैं जहां बिजली के उपकरण या तेल नहीं है।
तो ये सेवन्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एट, बाह्य निषेचन का एक उदाहरण लिखिए। Write an example of external fertilization. तो इसका यहाँ पर उदाहरण हो जाएगा मेंढक, यानी कि मेंढक जो है वो बाह्य निषेचन का उदाहरण है। यह वह प्रक्रिया है जिसमें नर और मादा युग्मक का संलयन मादा शरीर के बाहर बाहरी माध्यम आमतौर पर पानी में होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पुरुष हार्मोन का नाम लिखिए। Write the male name of male hormone. तो इसमें यहाँ पर नाम हो जाएगा टेस्टोस्टेरोन जो है वो यहाँ पे मुख्य हार्मोन है पुरुषों में। नेक्स्ट है question number ten. Question number ten में पूछा है दो बादलों के चित्र बनाकर उनमें आवेशों को दर्शाइए। तो यहाँ पर आपको जो है वो बादल का चित्र बनाना है। तो यहाँ पर वैसे तो आपको चैप्टर में मिल ही जाएगा, तो इसमें आप चाहें तो उस तरीके से बना सकते हैं। तो जैसे ये बादल है, इसमें यहाँ पर जो आयन होते हैं ये जैसे कि एक में प्लस होगा तो आपको प्लस को शो कर देना है, और दूसरा यहाँ पर आप जो है वो बादल लेंगे तो उसमें यहाँ पर आपको जो है वो माइनस को शो कर देना है, जहाँ पर भी आप इस तरीके से जो है वो दोनों का सो दोनों को शो कर सकते हैं। आवेश यहाँ पर प्लस ए और माइनस में होते हैं, तो इस तरीके से आप जो है वो डायग्राम बना के शो कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है, इसका चित्र बनाइए। तो यहाँ पर जो है वो आप इसका आसानी से चित्र बना सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नाइट्रोजन चक्र का चित्र बनाइए। ये भी यहाँ पर आपको जो है वो चैप्टर में मिल जाएगा, इजीली यहाँ पर जो है वो आप इसको याद करके जो है वो बना सकते हैं। नेक्स्ट आता है thirteenth question, question number thirteen है, सर्दियों के लिए आप अपने मित्र को किस प्रकार के वस्त्र खरीदने की सलाह देंगे, चार कारण लिखिए। तो थर्टीन में हमारे पास जो आंसर है ये होगा। तो इसमें पहला पॉइंट जैसे कि ऊन एक प्रकार का पशु कपड़ा है जिसमें कई परतें होती हैं, मतलब ये इसलिए यहाँ पर जो है वो इसको ये कपड़ा खरीदने की सलाह देंगे, कारण जो है वो बता रहा हूँ। तो दूसरा पॉइंट हो जाएगा ऊन ऊष्मा का कुचालक है, इसलिए यह शरीर की ऊष्मा को परिवेश में नहीं जाने देता। तीसरा कारण, गर्म हवा परतों के बीच लंबे समय तक फंसी रह सकती है, यह ऊन को उपयुक्त बनाता है और सर्दी जैसे ठंडे मौसम में कपड़ों के लिए पसंदीदा सामग्री है। चौथा हो जाएगा ऊनी कपड़ों का स्पर्श गर्म होता है जबकि सूती या पॉलिएस्टर के कपड़ों का स्पर्श ठंडा होता है, इसलिए सर्दियों के मौसम में ऊनी कपड़े ज़्यादा आरामदायक होते हैं। तो ये जो है वो कारण यहाँ पर हम बता सकते हैं। ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर। नेक्स्ट आता है question number fourteen. Question number fourteen यहाँ पर है, नीचे सारणी में पेट्रोलियम के संघटक तथा उपयोग बताए गए हैं, आप समूह एक का समूह दो से सही मिलान कीजिए। तो यहाँ पर जो है वो आपको ये दो है जो है वो सारणी दी हुई है, ये वाला है यहाँ पर इंग्लिश हिंदी में है और ये इंग्लिश में है। तो इन दोनों को यहाँ पर आपको सॉल्व करना है, मतलब एक करना है, हिंदी मीडियम वाले हिंदी वाले को करेंगे और इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश को। तो यहाँ पर पेट्रोलियम के संघटक हैं, जैसे पहला है द्रवित पेट्रोलियम गैस, तो इसमें यहाँ पर जो है वो मिलेगा हमारा डी जो है वो यहाँ पर सही होगा, भारी मोटर वाहन व विद्युत जनित्रों के लिए ईंधन के रूप में। फिर आता है डीजल, डीजल जो है वो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये मतलब सी पॉइंट घरों एवं उद्योगों व ईंधन के रूप में इसका उपयोग होता है। पैराफिन मोम इसका उपयोग होता है, ये हो जाएगा बी पे जाके मिलेगा, मरहम मोमबत्ती वैसलीन के निर्माण में, और विटामिन यहाँ पर जो है वो मिलेगा ए से जाकर।
पेंट्स एवं सड़क के निर्माण में जो है वो ये काम में आता है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है वो आपका ये सॉल्यूशन हो जाएगा। इंग्लिश में भी यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, शो कर देता हूँ। तो ये लिक्विड पेट्रोलियम गैस जाके मिलेगा यहाँ पर हमारे डी वाले से, डीजल ये मिलेगा सी से, पैराफिन वैक्स मिलेगा बी से और विटामिन जो है वो मिलेगा ए से। तो ये इस तरीके से यहाँ पर आप इसको कर सकते हैं। आंसर के लिए आपको जगह दी हुई है वैसे। तो फिर आता है फिफ्टीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, नीचे लिखे गए वाक्यों की सत्यता जा, की जांच कर सत्य या असत्य का पर सही का चिन्ह लगाइए। तो यहाँ पर जो भी आपका यहाँ पर सही होगा उसमें यहाँ पर या फिर सत्य पर अगर सत्य है तो, और अगर असत्य है तो असत्य पर चिन्ह सही का लगाना है। नेक्स्ट आ जाता है अ, वनोन्मूलन से वर्षा दर प्रभावित नहीं होती। Rainfall rate is does not is not affected by deforestation. तो इसमें यहाँ पर यानी कि क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में हमारा जो है वो ए में आंसर हो जाएगा फॉल्स। ये यहाँ पर जो है वो कह रहा है कि वनोन्मूलन यानी कि डिफॉरेस्टेशन जो है वो वर्षा दर प्रभावित नहीं होती है, ये होती है एक्चुअली में। फिर आता है बी यानी कि ब, वन्य प्राणी अभयारण्य वह क्षेत्र है जहाँ पर जंतु सुरक्षित व संरक्षित रहते हैं। तो इसमें यहाँ पर जो है वो हमारा हो जाएगा सत्य है ये, यानी कि ट्रू है, तो सत्य पे हमें टिक करना है। नेक्स्ट आता है स, इसमें यहाँ पर पूछा है संकटापन्न जंतु वे जंतु हैं जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम होती जा रही है। Endangered animals are those animals whose numbers are diminishing below certain level. तो स में यहाँ पर यानी कि सी में जो है वो हमारा राइट आंसर होगा सत्य, यानी कि ये सही है, ट्रू है। फिर है द, धीरे धीरे उपजाऊ भूमि मरुस्थल में बदल जाती है, उसे मरुस्थलीकरण कहते हैं। तो ये भी यहाँ पर है सत्य यानी कि ट्रू है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पादप कोशिका व जंतु कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए। तो ये यहाँ पर जो है वो आप चैप्टर में देखिए, क्लास एट की साइंस बुक में आपको मिल ही जाएगा, उसमें से देख के यहाँ पर आपको आप बना सकते हैं प्लांट सेल और एनिमल सेल का डायग्राम। फिर आता है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, दाब की परिभाषा व सूत्र लिखिए, write the definition and formula of pressure. तो इसमें यहाँ पर आंसर होगा हमारा, किसी सतह पर प्रति इकाई क्षेत्रफल क्षेत्रफल पर लगने वाले बल की मात्रा को दबाव के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसे क्षेत्र के बल के अनुपात के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है जिस पर बल कार्य कर रहा है। इसका सूत्र हो जाएगा यानी कि दाब बराबर जो सूत्र होगा ये होगा बल बटा क्षेत्रफल, यानी कि P बराबर हो जाएगा हमारे पास F बटे A, यानी कि बल बटा क्षेत्रफल। और इसका जो ऐसा ही मात्रक होता है, ऐसा ही इकाई होती है इसकी, ये होती है पास्कल। तो इस तरीके से इसका यहाँ पर आंसर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एटीन, यदि आपको चिकने फर्श पर चलना दौड़ना हो तो, हो तो आपको किस प्रकार के जूते या चप्पल का प्रयोग करना चाहिए, लिखिए। Which type of footwear will you use if you need to walk run on smooth surface right. तो यहाँ पर अगर आप स्मूथ सरफेस पर अगर चलना चाहते हैं तो किस तरह के जूते या चप्पल का उपयोग किया जाएगा। तो इसमें आंसर हो जाएगा अगर आपको किसी चिकने फर्श पर चलना या दौड़ना है तो आपको ग्रूव्ड बॉटम शूज़, यानी कि जिनके तलों पर जो है वो छोटे-छोटे जो है वो छेद वगैरह हों, यानी कि कुछ इस तरीके की डिज़ाइन हो जो कि इस फर्श पर अच्छे तरीके से चिपक जाए, तो इसी को हम ग्रूव्ड बॉटम शूज़ बोलते हैं, पहनने चाहिए। चिकने फर्श पर चलने के लिए उचित घर्षण बल की आवश्यकता होती है। जूतों के खांचेदार तले फुटवेयर फर्श पर अच्छी पकड़ बनाते हैं, जिसके कारण हम चिकने फर्श पर अच्छी तरह चल या दौड़ सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, शोर व संगीत में दो दो अंतर लिखिए। तो इसमें यहाँ पर अं-, अंतर हो जाएंगे, जैसे कि पहला होगा संगीत एक ध्वनि है जो सुखद संवेदना उत्पन्न करती है, जबकि शोर एक अवांछित और अप्रिय ध्वनि है। दूसरा पॉइंट हो जाएगा संगीत वाद्य यंत्रों जैसे पियानो, गिटार, बांसुरी आदि से उत्पन्न होती है, जबकि जो शोर है वो किसी भी यंत्र से जो है वो बनाया जा सकता है, जो कि सुनने में अच्छा या अप्रिय लगता है, अच्छा नहीं लगता या अप्रिय लगता है। नेक्स्ट आता है आगे question number twenty. Question number twenty है यहाँ पर विद्युत लेपन दर्शाता हुआ सरल परिपथ का नामांकित चित्र बनाइए। ये भी यहाँ पर आपको साइंस की बुक में मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 21, कृत्रिम उपग्रह से हमें कई प्रकार की जन जानकारियाँ प्राप्त होती हैं, कोई दो जानकारियाँ लिखिए। तो इसमें यहाँ पर दो सूचनाएं हमें प्राप्त होती हैं जो जो होंगी, जिसमें पहली हो जाएगी जैसे कि कृत्रिम उपग्रहों से हमें मौसम की भविष्यवाणी के लिए सूचना मिलती है, और दूसरा हो जाएगा रेडियो और टेलीविज़न संकेतों के प्रसारण के लिए इनका उपयोग वातावरण की विभिन्न परतों का अध्ययन करने के लिए भी किया जाता है। तो ये दो यहाँ पर इसके उपयोग हो जाएंगे। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 22, आप अपने घर में गेहूं का भंडारण करना चाहते हैं, इसके लिए आप क्या-क्या तैयारियां करेंगे। बहुत ही अच्छा जो है वो क्वेश्चन है और ये जो है वो 6 मार्क्स का है, तो आपको थोड़ा सा लॉन्ग इसको लिखना पड़ेगा। तो इसमें यहाँ पर अगर घर में भंडारण करना चाहते हैं तो इसके लिए तैयारियों के लिए इसमें 3 पॉइंट हम लिख सकते हैं। जैसे कि पहला हो जाएगा कि अनाज को अच्छी तरह से सुखाना। गेहूं को लंबे समय तक भंडारित करने के लिए हमें उसे नमी के स्तर तक सुखाना पड़ता है। इसके लिए आप इसे स्टोर करने से पहले धातु में अच्छी तरह सुखा सकते हैं। बचे हुए गेहूं में नया गेहूं गलती से न मिला देना। दूसरा पॉइंट हो जाएगा नीम की सूखी पत्तियों का प्रयोग। नीम की पत्तियों को गेहूं के भंडारण में प्रयोग करने से पहले सुखा लेना चाहिए। इसके लिए नीम की पत्तों को कागज़ पर छायादार जगह पर रख दें और भंडारण से 15 दिन पहले सुखा लें। और तीसरा पॉइंट हो जाएगा उच्च गुणवत्ता वाले अनाज। यदि हम लंबे समय तक गेहूं का भंडारण करने की सोच रहे हैं तो आपको अच्छी गुणवत्ता वाले गेहूं से शुरुआत करनी चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि आप उन्हें आसानी से लंबे समय तक रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट यहाँ पर इसी में और में यानी कि यूँ कह सकते हैं कि अथवा में एक और क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि यहाँ पर आपको इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन करना है, लेकिन यहाँ पर आंसर मैं आपको दोनों के ही बता रहा हूँ।
जिसमें हो जाएगा सिंचाई जल की कमी हो, जहाँ सिंचाई जल की कमी हो वहाँ आप सिंचाई की कौन सी विधि का उपयोग करेंगे, सिंचाई विधि का चित्र भी बनाइए। तो इसमें यहाँ पर हमें दो विधियाँ यहाँ पर जो है वो आपको चैप्टर नंबर वन में मिल जाएंगी, जिसमें पहली विधि आती है फव्वारा प्रणाली, इसमें यानी कि स्प्रिंकलर सिस्टम, जिसमें यहाँ पर हमारा हो जाएगा यह प्रणाली असमान भूमि पर अधिक उपयोगी होती है जहाँ पानी कम मात्रा में उपलब्ध है। स्प्रिंकलर फव्वारे का काम करता है। लंबे लंब लंबवत पाइपों में नियमित दूरी के छेद होते हैं। इन छेदों में घूमने वाले नोज़ल लगे होते हैं जो सभी दिशाओं में पानी छिड़कते हैं। जब पानी को बहने दिया जाता है तो मुख्य पाइप को एक पंप की मदद से फेंक दिया जाता है जो घूमते हुए नोज़ल से निकलता है, और ये होता है स्प्रिंकलर सिस्टम। दूसरा होता है यहाँ पर ड्रिप सिस्टम, जिसमें यहाँ पर जो है वो इस प्रणाली का उपयोग पानी को बचाने के लिए किया जाता है क्योंकि यह पानी को पौधों की जड़ों तक बूंद बूंद करके बहने देता है। इस प्रणाली में एक मुख्य पाइप होता है, इससे पार्श्व पाइप जुड़े होते हैं। इन पार्श्व पाइपों से विशेष रूप से नोज़ल, तैयार नोज़ल जुड़े होते हैं। ये नोज़ल पौधों की जड़ों के ठीक पास लगाए जाते हैं और बूंद बूंद पानी प्रदान करते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर ड्रिप सिस्टम का भी यहाँ पर आप पॉइंट लिख सकते हैं। इसके अलावा डायग्राम आपको चैप्टर में मिल जाएगा, इसका विधि का चित्र जो है वो मिल जाएंगे दोनों। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा आएगा ट्वेंटी थ्री। अधातु व अधातु के गुणों के आधार पर कोई चार अंतर लिखिए। तो इसमें यहाँ पर जो है वो आप इसके चार अंतर में जैसे कि धातुओं के बारे में अगर बात करें तो इसमें हो जाएंगे यह धातु, धातु और अधातु में एक एक पॉइंट हम लेंगे। तो धातु का पहला पॉइंट हो जाएगा यह ऑक्सीजन के साथ मिलकर ऑक्साइड बनाता है जो प्रकृति में क्षारीय है, जबकि अधातु में यह ऑक्सीजन के साथ मिलकर ऑक्साइड बनाता है जो प्रकृति में अम्लीय है। दूसरा पॉइंट हो जाएगा धातु में यह तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित करता है, और अधातु में दूसरा पॉइंट हो जाएगा यह हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर सकता। धातु में तीसरा पॉइंट होगा धातु उनकी प्रतिक्रियाशीलता के अनुसार पानी के साथ प्रतिक्रिया करते हैं, और अधातु में तीसरा हो जाएगा अधातु पानी के साथ प्रतिक्रिया नहीं करता है। धातु में चौथा पॉइंट होगा धातु एसिड के साथ प्रतिक्रिया करते हैं, और अधातु में चौथा पॉइंट होगा अधातु एसिड के साथ प्रतिक्रिया नहीं करता है। तो ये यहाँ पर जो है वो चार अंतर यहाँ पर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ पे अथवा में एक और जो क्वेश्चन है ये हम देख लेते हैं। जैसे कि इसमें पूछा है नीचे सारणी के कॉलम एक में पदार्थ दिए गए हैं, उनके सामने के कॉलम दो में उनके उपयोग लिखिए। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं जैसे कि सोना, इसका उपयोग हो जाएगा आभूषण और गहने बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। फिर आता है तांबा, इसका उपयोग उपकरण, संगीत, वाद्य यंत्र, तार बनाने के लिए किया जाता है। और तीसरा हो जाएगा आयरन, कार्बन स्टील्स की तरह मिश्र धातु बनाने, मिश्र धातु स्टील्स बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। और चौथा पारा, ये जो है वो थर्मामीटर, ब्लड प्रेशर मशीन बनाने के लिए उपयोग इसका किया जाता है। इस तरीके से चार उपयोग यहाँ पर हम एक एक इनका लिख सकते हैं। मतलब नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, मानव नेत्र की संरचना का नामांकित चित्र बनाइए। तो ये यहाँ पर जो है वो आप प्रकाश जो चैप्टर है उसमें से देख के बना सकते हैं। फिर है नेक्स्ट पॉइंट ब, इसी में ट्वेंटी फोर में ब जो पॉइंट है बी, ट्रैफिक पुलिस से आप सड़क सुरक्षा संबंधी कौन से दो प्रश्न पूछेंगे? तो यहाँ पर आप जो है वो अपने हिसाब से भी कोई दो पूछ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर सड़क पार करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, और या फिर दूसरा हो जाएगा यदि हम दुर्घटना स्थल पर हों तो हमें क्या करना चाहिए। इस तरह के क्वेश्चन जो है वो पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप अपने मन से भी कुछ बना के लिख सकते हैं जो पूछने लायक हो। फिर आता है अथवा में 23 के नेक्स्ट क्वेश्चन अ में पूछा है आपतन कोण तथा परावर्तन कोण बराबर होते हैं, इसे चित्र की सहायता से स्पष्ट कीजिए। तो चित्र में यहाँ पर जो है वो ये बहुत ही आसान है, इसको तो आप बना ही सकते हैं। जैसे कि ये जो है वो चित्र होता है, इसमें बीच में यहाँ पर जो है वो आपकी ये जो पॉइंट ये लाइन होती है ये होती है नॉर्मल हम जिसको बोलते हैं। इसमें ये वाली ये वाला जो कोण होता है ये होता है आई, और ये वाला जो कोण होता है ये है आर। यहाँ से ये जो प्रकाशीय किरण आ रही है इसको हम यहाँ पर इंसिडेंट या फिर जो है वो परावर्तित सॉरी आपतित किरण कहते हैं, और यहाँ से जो जाती है इसको परावर्तित किरण कहते हैं। इंसिडेंट रे और जो है वो refracted ray sorry reflection reflected ray कहते हैं। तो ये चित्र बना सकते हैं। अब इसको यहाँ पर समझाना है तो जैसे कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं परावर्तन द्वारा आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, वे असमान दिखाई दे सकते हैं जिनकी सतह खुरदरी है। हालांकि खुरदरी सतह पर परिवर्तन के कारण सतह की सीमाएं असमान दिखाई देती हैं। वास्तव में छोटे सतह क्षेत्र में घटना का कोण प्रतिबिंब के कोण के बराबर होता है। ये यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो इसमें ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है ब, यदि आपके पिताजी को धुंध में गाड़ी चलानी पड़ती है, सड़क सुरक्षा हेतु आप उनसे कौन आप उनसे कौन से दो प्रश्न पूछना चाहेंगे? तो यहाँ पर जो है वो जैसे कि पूछ सकते हैं क्या कोहरे में गाड़ी चलाते समय कार की गति बढ़ा देनी चाहिए, और पूछ सकते हैं कि क्या कोहरे में गाड़ी चलाते समय दूसरी गाड़ी को ओवरटेक करना चाहिए। ये दो क्वेश्चन यहाँ पर आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। इसमें है शुद्ध जल और अशुद्ध जल की पहचान कैसे करेंगे? तो इसमें यहाँ पर आप लिख सकते हैं जैसे कि यह प, मतलब इसमें आंसर हो जाएगा यह पता लगाने के लिए कि पानी शुद्ध है या नहीं हम नमूने के क्वथनांक को माप सकते हैं। अगर नमूना 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है तो पानी शुद्ध है। और लिख सकते हैं यदि पानी में अशुद्धियों के रूप में अन्य पदार्थ हैं तो उबलने के कारण पानी के बाष्पीकरण के बाद अशुद्धियां तली में बैठ जाएंगी, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह अशुद्ध है। पानी का भिन्नात्मक आसवन यह पता लगाने का कुशल तरीका है कि क्या कोई अन्य तरल अशुद्धियों के रूप में मौजूद है। यदि अशुद्धता का क्वथनांक पानी से कम है तो यह वाष्पित हो जाएगा और आसवन से बाहर आ जाएगा। और यदि क्वथनांक का जो है वो पॉइंट सही है, अशुद्धता पानी में पानी से अधिक है तो 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलता है और वाष्पित हो जाता है तो अशुद्धता नहीं वहीं रहेगी। तो ये यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है इसमें बी पॉइंट ब, स्वच्छता संबंधी दो बातें लिखिए जो आपको पसंद है। तो यहाँ पर इसमें आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। मैं जैसे कि शौचालय जाने के बाद अपने हाथों को साबुन से धोना, और दूसरा हो जाएगा दिन में दो बार अपने दांतों को ब्रश करना।
अब 25 में ही अथवा में और जो है वो क्वेश्चन पूछे हैं जिसका आंसर आपको देना है। तो इसमें है अ, शुद्ध और अशुद्ध हवा में क्या अंतर है लिखिए। तो इसमें यहाँ पर शुद्ध हवा किसी भी, किसी भी प्रदूषक से मुक्त है, कोई गंध नहीं है, सुखदायक है और आंखों को परेशान नहीं करती है। शुद्ध वायु में अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन होती है, इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन और गैसों और जलवाष्प में थोड़ी मात्रा होती है। वहीं प्रदूषित हवा से दुर्गंध आती है और लोग इसमें सांस नहीं ले पाते हैं। प्रदूषित हवा में हानिकारक कण और गैसें होती हैं, ये यहाँ पर आप अंतर लिख सकते हैं। फिर ब जो है क्वेश्चन, इसमें पूछा है हमारे पास का वातावरण स्वच्छ रहे इसके लिए क्या करना होगा। तो इसमें यहाँ पर अलग-अलग पॉइंट आप लिख सकते हैं। कचरे को कचरे के डिब्बे में डालना, मच्छरों और मक्खियों के प्रजनन को रोकने के लिए विशेष स्थान पर पानी जमा न होने देना और सभी नालों और सीवरों की समय-समय पर सफाई की जानी चाहिए। ये पॉइंट यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो ये थे आपके क्लास एट साइंस के 25 क्वेश्चंस जो यहाँ पर इस तरह का पेपर आपके आने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ पर आपको वीडियो सही या पसंद आया ही होगा और यहाँ पर आप जो है वो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आया और भी इसी तरह से वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.